नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। अडानी हिंडनबर्ग मामले पर जेपीसी की मांग को लेकर संसद के दोनों सदनों में लगातार दूसरे दिन मंगलवार को भी विपक्ष ने हंगामा किया। इसके बाद लोकसभा, राज्यसभा को पहले दोपहर दो बजे तक, फिर उसके बाद बुधवार सुबह ग्यारह बजे तक के लिए स्थगित कर दिया गया। इससे पहले सोमवार को भी इसी मामले पर सदन हंगामे की भेंट चढ़ गया। इधर केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने राहुल गांधी पर निशाना साधा। ठाकुर ने कहा, लोकसभा में कांग्रेस सांसद की उपस्थिति सांसदों की औसत उपस्थिति से भी कम है और ये विदेशों में जाकर कहते हैं कि उन्हें बोलने नहीं दिया जाता। ये देश का अपमान है, उन्हें संसद में आकर माफी मांगनी चाहिए। ठाकुर ने मीडिया से बातचीत में कहा, आज भारत एक वैश्विक महाशक्ति के रूप में उभर रहा है और जी ट्वेंटी की अध्यक्षता कर रहा है। ये सभी चीजें भारत की प्रगति को दर्शाती है, लेकिन दूसरी ओर राहुल गांधी भारत को अपमानित करने का कोई मौका नहीं छोड़ रहे हैं। कांग्रेस सांसद और लोकसभा पार्टी में नेता अधीर रंजन चौधरी ने मंगलवार को कहा कि सरकार संसद नहीं चलाना चाहती। क्या कभी ऐसा देखा गया है कि सत्ताधारी दल के सभी सदस्य संसद को रोकने के लिए हंगामा करते हों? राहुल गांधी को माफी क्यों मांगनी चाहिए? इसके बजाय उन्हें केंद्र को माफी मांगनी चाहिए। वहीं कांग्रेस सांसद शशि थरूर ने भी राहुल पर बचाव किया। थरूर ने कहा, राहुल ने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में ऐसा कुछ नहीं कहा जिसके लिए माफी की जरूरत हो। उन्होंने केंद्र सरकार की कार्यप्रणाली पर सवाल उठाया। प्रधानमंत्री ने विदेशों में राहुल से कहीं ज्यादा बढ़कर बयान दिए हैं। विदेशों में इस तरह की चर्चाओं की शुरुआत भाजपा ने की है, कांग्रेस ने नहीं। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।